Hey guys what's up so skin चाहे फेयर हो या डार्क उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क इससे पड़ता है कि आपकी स्किन ग्लोइंग और क्लियर है कि नहीं, क्योंकि अगर स्किन क्लियर और ग्लोइंग नहीं होगी तो आप बिल्कुल भी अट्रैक्टिव नहीं लगोगे। इसलिए आज मैं आपको loreal paris के इस hyaluronic acid रेंज के बारे में बताऊंगा कि कैसे ये hyaluronic acid range by L'Oreal Paris हमारे स्किन को ग्लोइंग बनाने में मदद करता है। उससे पहले अगर आप love dark की ये पहली वीडियो देख रहे हो तो एक चीज मैं आपको बता दूं कि मैं वीडियो सिर्फ उन भाइयों के लिए बनाता हूँ जो भाई डार्क स्किन या सांवले हैं, क्योंकि इस चैनल का मोटिव है कि मेरे तरह जितने भी डार्क स्किन या सांवले लड़के हैं वो अपना बेस्ट वर्जन बन सके। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज लाइक कर देना और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, Dipak Shaw ऑफिशियल के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में। सो loreal paris के इस hyaluronic acid रेंज में तीन प्रोडक्ट्स आते हैं, जिसमें से पहला है L'Oreal Paris 1.5% hyaluronic acid serum, दूसरा है hyaluronic acid gel cream and finally तीसरा है hyaluronic acid fresh mix serum mask. So तो पहले मैं आपको बताऊंगा कि आपको इन तीन प्रोडक्ट्स को क्यों यूज करना चाहिए अपने स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप इन प्रोडक्ट्स को कैसे यूज कर सकते हो। सो, पहली बात, आपको इन तीनों प्रोडक्ट्स को इसलिए यूज करना चाहिए क्योंकि इन तीनों ही प्रोडक्ट्स में hyaluronic acid है। hyaluronic acid भगवान ने हमारे स्किन में ऑलरेडी दिया हुआ है, बट 20 की एज के बाद हमारे स्किन में से hyaluronic acid धीरे धीरे कम होने लगता है, जिससे धीरे धीरे स्किन में से ग्लो खत्म होने लगता है और स्किन बेजान लगने लगता है। इसीलिए अगर आपकी एज 20 हो चुकी है तो आपको अभी से इन प्रोडक्ट्स को यूज करना शुरू कर देना चाहिए ग्लोइंग स्किन के लिए, क्योंकि hyaluronic acid कैपेसिटी रखता है to hold thousand time its own weight in water, जिससे हमारा skin hydrated, plump और रेडिएंट लगती है। सो, अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इन तीनों प्रोडक्ट्स को कैसे यूज कर सकते हो। सो, तो पहले हम बात करते हैं इस 1.5% HA serum के बारे में। इस सीरम में एकदम राइट अमाउंट में hyaluronic acid डाला गया है, that is 1.5%, जो हमारे स्किन के लिए एकदम परफेक्ट है और इसके वजह से ये मार्केट का बेस्ट सीरम बन जाता है। सो, इसे यूज करने से पहले एक अच्छे फेस वॉश से अपने फेस को वॉश कर लेना, फिर अपने फेस में फ्यू ड्रॉप्स इस HA serum का डालना, फिर जेंटली मसाज कर लेना और इसे दिन में दो बार यूज करना, एक बार सुबह और एक बार रात को सोने से पहले। और इस सीरम में ना ही कोई अल्कोहल है, ना ही कोई पैराबेंस है और ना ही कोई फ्रेग्रेंस है, जिसके वजह से ये हमारे स्किन के लिए एकदम सेफ है। इस सीरम का टेक्सचर इतना लाइट वेटेड है कि इसे लगाने के बाद चेहरा बिल्कुल भी ऑयली या स्टिकी नहीं लगता। ये एक नॉन स्टिकी प्रोडक्ट है, इसे लगाने के बाद लगता ही नहीं है कि चेहरा में कुछ लगाया है। सो, ये तो हो गई HA serum की बात, बट अगर आप अपने स्किन में 110% रिजल्ट चाहते हो तो इस HA serum को लगाने के बाद आपको इसके ऊपर लेयरिंग करना चाहिए इस HA gel cream को। फेस वॉश करने के बाद पहले आप सीरम लगाना, फिर उसके ऊपर इस HA gel cream को लगाना। ये जेल क्रीम loreal paris के पूरे hyaluronic acid रेंज में न्यूएस्ट एडिशन है और इसमें hyaluronic acid नहीं बल्कि माइक्रो hyaluronic acid डाला गया है, जो आपके स्किन को डीपर पेनिट्रेट करता है, जिससे आपकी स्किन बहुत ज्यादा hydrated, ग्लोइंग और plump लगती है। और इस क्रीम की एडवांस टेक्नोलॉजी की वजह से ये क्रीम मार्केट से हटके है और इस क्रीम का टेक्सचर भी बहुत ही लाइट वेटेड, स्मूथ और ट्रांसल्यूसेंट है। सो इसीलिए इसे थोड़ा सा क्वांटिटी में अपने हाथों में लेना और अपने स्किन में जेंटली इसे लगा लेना। इसके ट्रांसल्यूसेंट पर्ली जेल की वजह से ये हमारी स्किन में इजीली एब्जॉर्ब हो जाती है और स्किन में एक हाइड्रेटेड वेलवेट स्किन का सेंसेशन छोड़ती है, बिना हमारी स्किन को स्टिकी और ऑयली किए हुए। इसलिए इन दोनों प्रोडक्ट को ही आपको अपने स्किन केयर के रूटीन में ऐड करना चाहिए। फेस वॉश करने के बाद पहले HA serum लगाना, फिर उसके ऊपर से HA gel cream लगाना और इसे दिन में दो बार यूज करना। इस प्रोसेस को मॉइस्चर सैंडविच कहते हैं, जो हेल्प करता है हमारे स्किन में मैक्सिमम Hydration देने की। सो, जैसा कि आप मेरी स्किन देख पा रहे हो, इसे लगाने के बाद मेरी स्किन कितनी हाइड्रेटेड, ग्लोइंग और plump लग रही है। सो, ये तो हो गई loreal paris HA serum और HA gel cream की बात। बट अगर आप अपने स्किन में और भी ज्यादा Hydration और इंस्टेंट ग्लो चाहते हो तो इन दोनों प्रोडक्ट्स के साथ साथ आपको वीक में दो से तीन बार इस L'Oreal Paris HA fresh mix serum mask को यूज करना चाहिए। इस Sheet Mask में भी hyaluronic acid डाला गया है, जिससे हमारी स्किन को एक फ्रेश बूस्ट मिलता है ऑफ hyaluronic acid. सो अब मैं आपको इसे यूज करके बताता हूँ। सो इस Sheet Mask के बीच में दो लाइन बना हुआ है, तो उस लाइन के मुताबिक इस मास्क को फोल्ड करना। पहले मास्क को उल्टा करना, फिर पहले नीचे से फोल्ड करना, फिर ऊपर से फोल्ड करना, जैसे मैं कर रहा हूँ, क्योंकि Sheet Mask इस तरफ है और serum इस तरफ। तो इसे फोल्ड करने के बाद देखना ऊपर लिखा रहेगा प्रेस हेयर, फिर देखना एक हल्का सा आवाज आएगा जिससे ये पता चलेगा कि serum Sheet Mask में चला गया है। फिर Sheet Mask के पैकेट को कट करके मास्क को धीरे धीरे पैकेट से जेंटली निकालना और फिर धीरे धीरे मास्क को अपने फेस पे लगा लेना, जैसे मैं लगा रहा हूँ। फिर 15 मिनट्स के लिए उसे अपने फेस पे वैसे ही छोड़ देना और इस 15 मिनट्स के दौरान आप चाहो तो बुक पढ़ सकते हो या फिर टीवी देख सकते हो। फिर 15 मिनट्स बाद मास्क को निकाल लेना। फिर जो भी एक्स्ट्रा serum आपके स्किन पर बच गया है उसे जेंटली अपने स्किन पे मसाज कर लेना, जैसे मैं कर रहा हूँ। और इसे लगाने के बाद जैसा कि आप मेरे स्किन पर देख पा रहे हो, मेरे स्किन में एक इंस्टेंट ग्लो और Hydration आया है। सो ये तीनों ही प्रोडक्ट्स हमारे स्किन के लिए सेफ है, क्योंकि इन तीनों ही प्रोडक्ट्स में कोई भी हार्मफुल केमिकल्स नहीं है। इसीलिए आपको इन तीनों ही प्रोडक्ट्स को अपने स्किन केयर के रूटीन में ऐड करना चाहिए फॉर ग्लोइंग स्किन। और ये HA serum two sizes में अवेलेबल है, पहला है 15 एमएल और दूसरा है 30 एमएल। 15 एमएल का प्राइस है फोर नाइनटी नाइन रुपीज और 30 एमएल का प्राइस है नाइन नाइनटी नाइन रुपीज। और इसी तरह ये HA gel cream भी टू साइजेस में अवेलेबल है, पहला है 15 एमएल और दूसरा है 50 एमएल। 15 एमएल का प्राइस है फोर नाइनटी नाइन रुपीज और 50 एमएल का प्राइस है नाइन नाइनटी नाइन रुपीज। और पर Sheet Mask का प्राइस है सो, इन तीनों ही प्रोडक्ट्स के टू साइजेस का परचेस लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।
वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है।
आप लिंक पे क्लिक करके अपने बजट के मुताबिक इन दोनों साइजेस में से कोई भी साइज का प्रोडक्ट आप खरीद सकते हो। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप डार्क स्किन या सांवले हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बगल में घंटे को भी दबा देना। और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, Dipak Shaw ऑफिशियल के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करो जिससे कि हर डार्क स्किन या सांवले लड़कों की मदद हो सके। और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट जरूर करना। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए डार्क स्किन को अपनी कमजोरी नहीं उसे अपना ताकत बनाओ।